आज हम बनाएंगे वाइट ची सॉस पास्ता सबसे पहले हमें पास्ता को बॉइल कर लेना है पानी में हमें दो से तीन ड्रॉब ऑईल अड़ करना है इसके बाद पास्ता अड़ कर देंगे इसे पांच से दस मिनट के लिए हाफ कुक करेंगे पांच-दस मिनट के बाद हमें इसे चान देना है पास्ता में ओईल डाल देंगे चान ताकि वो एक दूसरे से शिपके नहीं इसके बाद हमें पान में दो चमच बटर डालना है गार्लिक और चिली यहां लसुन और मिर्ची को हमें सौटे कर लेना है दो से तिनर तीन मिनट बाद अब हम इसमें दो चमच मैदा अड़ करेंगे अब इसे रोस्ट कर लेना है जब इसका हलका सा कलर चेंज हो जाए इसके बाद हमें इसमें दूद आड़ करना है या मैंने हाफ लिटर मिल्क यूज किया है अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें कोई भी लंच नहीं होना चाहिए तोड़ा सा पानी आड़ किया इसमें मैंने जब इसमें एक बॉइल आ जाए अब इसमें हमें ब्लाक पेपर चिली फ्लेक एंड सॉल्ट आड़ कर देंगे यहां पर हमें नमक अपने स्वाद के अनुसार आड़ करना है अब इस अभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अब यहां पर हमें औरिगान आड़ करना है एक बार इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे फिर इसके बाद हमें बॉइल पास्ता आड़ करना है इसे अभी हमें पांच मिनट के लिए पका लेना है अब मैंने चीज क्यूब्स डाले हैं यहां पर यहां पर हम चीज को ग्रेट करकी भी डाल सकते हैं गानिशिंग के लिए यहां पर मैंने कोरियंडर लीग्स यूज किये हैं आप चाहे तो पास्तले भी यूज कर सकते हैं करूज कर सकते हैं कर दो